प्रॉब्लम नंबर 99 को देखो, बहुत अच्छा प्रॉब्लम है, लेकिन उससे कई गुना अच्छे से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। ये सीबीएसई सैंपल पेपर के अंदर ये क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है a boy uses spectacles of focal length minus के 50 सेंटीमीटर। एक बच्चा है जो अपने चश्मे में माइनस के 50 सेंटीमीटर फोकल लेंथ का लेंस यूज कर रहा है। आगे बोल रहे हैं name the defect of the vision he is suffering from and compute the power of the lens. कह रहा है जो बच्चा है वो किस बीमारी से जूझ रहा है आंख की। तो आपने देखा होगा आंख के अंदर दो बहुत बड़े रोग चलते हैं, मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया। मायोपिया में पास का दिखाई देता है, दूर का दिखाई नहीं देता। हाइपरमेट्रोपिया में दूर का दिखाई देता, पास का दिखाई नहीं देता। तो एक्चुअल में जब आप ऐसा लेंस यूज करो जिसकी खुद की फोकल लेंथ निगेटिव हो या फिर पावर निगेटिव हो, पावर निगेटिव हो या फिर फोकल लेंथ निगेटिव हो, तो आपको ये पता होना चाहिए निगेटिव फोकल लेंथ जो है ना वो कॉन्केव लेंस की होती है। अगर आपको नहीं पता तो बना के दिखा देता हूँ। अगर कॉन्केव लेंस ये है तो आपने देखा होगा इसकी कहीं ना कहीं फोकल लेंथ जो है ना वो निगेटिव होती है, पीछे की तरफ को निगेटिव होती है। तो कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ निगेटिव होती है। दैट्स वाई जो बच्चा है उसको खुद को क्या हुआ है, मायोपिया हुआ है, क्योंकि मायोपिया में दूर का तो दिखाई नहीं देता, पास का बिल्कुल साफ दिखाई देता। तो मायोपिया हुआ बच्चे को, पास का बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा, दूर का अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है। तो दूर का देखने के लिए उसको एक लेंस यूज करना पड़ेगा जो कि कॉन्केव इन नेचर होगा। तो कॉन्केव लेंस यूज करना पड़ेगा। और आपको पता भी है कि निगेटिव फोकल लेंथ जो होती है ना वो कॉन्केव लेंस की होती है। तो आपको पता चल गया कौन सी बीमारी से जूझ रहा है, मायोपिया। लेंस कौन सा है, कॉन्केव। तो इसकी पावर बताओ। तो पावर जो होती है वो फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल होती है। जी ये दे रखा सेंटीमीटर में, जब सेंटीमीटर में दे रखा हो तो इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो और आप पावर निकालोगे one upon F in metre, तो आप देखेंगे माइनस का टू डायोप्टर आ जाएगा। Dioptre, dioptre is the unit of the power of the lens, ठीक है। तो माइनस का टू डी आ जाएगा। बस सिंपल सा है, अच्छे से इसको याद करो, स्क्रीनशॉट लो और भाई दुआएं दो यार दिल से मुझे।